हेलो दोस्तो आपका मेरे यूटूब चेहबा बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो महिला हो या पुरुस खूबसूरती सभी के लिए माइने रखती है हर कोई चाता है कि उनका चेहरा बेदाग और चमकदाथ नजर आए वो बात और है कि आधनुकता के दोर में तोचा का ख्याल ना रखने के कारण इसकिन की प्राकरतिक चमक फीकी पड़ती जाती है ऐसे में लोग रंग साफ करने का तरीका अजमानी के लिए तरह तरह की क्रीम लगा कर चेहरे की थोड़ी बहुत बचुई चमक भी ना चाते हुए खत्म कर देते है फिर क्यों ना तोचा की रंगत निखानने के लिए घरोली उपायों को अपनाया जाए इनमें प्राकरतिक चीज़ों का इस्तमाल होता है इसलिए तोचा आप बुरा प्रवाव पढ़ने का डर भी कम हो जाता है इसी वयसे आज के इस वीडियो मैं आपके लिए रंग साफ करने का घरोली नुस्का लेकर आया हूँ इस फेस पैक को आप अपने चेरे पर लागा कर अपने चेरे को गोरा बेदाग और चमकदार बना सकते हैं तो दोस्तो इस नुस्के के लिए आपको सबसे पहले जुरूत पढ़ेगी यहाँ पर एक खाली बावल की और इसमें आपको सबसे पहले जोची लेनी है वो है दोस्तो सहद दोस्तो आपको यहाँ पर इसमें एक चमब जो है सहद का एड़ करना है दोस्तो सहद हमारे तुचा की हर समस्या को दूर करने वाले एक प्राकरतिक उपचार है इसमें ऐसे प्राकरतों गुण होते हैं जो सरीर में होने वाली किसी भी तरह की एलर्जी से लड़ पाने में सचम है सेयद में एंटी वेक्टिर, एंटी फंगल और एंटी आप्शिन के गुण होते हैं इससे सरीर की पृतिरोज़क छमता बढ़ती है सेयद तुचा के लिए टौनिंग का काम करता है इसे चेरे पर लगाने से इसकिन ग्लो करने लगती है अब इसके बाद दोस्तों दूसी चीज़ जो आपको लेनी है वो दोस्तो हल्दी पाउडर दोस्तों आपको यहाँ पर इसमें चुटकी पर हल्दी पाउडर जो एड़ करना है हल्दी हमारे चेरे को निखानने का काम करती है हल्दी की मदद से हमारे चेरे के जितने भी द्याद दब्दो होते हैं काले निसान होते हैं दूर हो आते हैं आपने देखा और जब किसी की साधी होती है दोस्तो तो दुला-दूलन के सबसे पहले हल्दी का अप्टन किया एता है क्योंकि हल्दी की मदद से तेजी से तुचा में निखार आता है तो दोस्तो इस तरीके से आपको दोनों चीज़ लेने के बाद में अगली चीज़ जो लेनी है वो दोस्तो नारील का तेल आपको यहाँ पर जो पेरासूर नारील का तेल लेना है जो कि हमारे चेरे के लिए बहुती फाइदेमन्द माना जाता है इस नुस्के में दोस्तों नारील के तेल का इस्तमाल करने से हमारे चेहरे पर काफी अच्छा निखार आता है नारील के तेल में काफी मात्रा में fatty acid के साथ-साथ vitamin E भी पायाता है जिसकी वैसे ये चेहरे के लिए बहुती अच्छा मौशराई होता है अगर आपकी भी dry skin है तो ये आपके लिए काफी कमाल की चीज़ है नारील के तेल अपने anti vector गुणों के लिए जाना आता है जिसकी वैसे चेहरे की सुन्दरता खराब करने वाले एकने आपसे दूरी बनाया रखते हैं ये चेहरे के शीवम को यो maintain रखता है तो दोस्तो तीनों शीयन लेने के वाद में अब आपको इसे mix कर लेना है इस तरीके से दोस्तो ये आपका paste जो है mix होके त्यार होगा दोस्तो आप इस paste को जो है फ्रीज में store करके भी रख सकते हैं तो इस तरीके से आपको इसे बना कर जो अपनी उंग्लियों पर इस तरीके से आपको लेना है और जिस तरीके से आप अपने चैरे पर क्रीम लगाते हैं दूस्तो इस तरीके से आपको इसे लगाना है इस तरीखे से आपको अपने पूरे चेरी को उपर आपको जो इसे लगा कर कम से कम पंदरे मिनट के लिए ऐसे प्रच छोड़ देना है 15 मिनट के बाद में आप इसे साला पानी से दोकर साफ कर दे हैं इस उपाय को आप हपते में दो बार करें दो बार के इस्तमाल से आपका चेरा पहले से काफी गोरा चमकदार और बेदाग बनेगा दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफी अच्छा लाओगा आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों स्चेर करें वीडियो को जो लाइक करें और हमारी यूटूब चैनल को अभी सब्सक्राब करें जिससे की नएने वीडियो नएनी जानकारी आप तक पहुंचती रहे मैं आपके लिए फिल आओं कोच अच्छा वीडियो तब तक के लिए दोस्तों बाई बाई